दोस्तों मैंने डेल का लैपटॉप ख़रीदा और एक बड़े स्कैम में फंस गया हूँ। सो दोस्तों क्या मुझे वो आ, मैं, मेरा एक रिक्वेस्ट है डेल कंपनी से कि वो मुझे I three processor यानी डेल का I three processor मैंने लैपटॉप लिया है वो मुझे रिटर्न करके दे या फिर दोस्तों मेरा पैसा रिफ़ंड करके दे। सो दोस्तों उन्होंने जो ये स्कैम चालू किया है कि लोगों को प्रोडक्ट देना, प्रोडक्ट देने के बाद तीन छः महीने के अंदर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती है जिससे कि पूरा पार्ट चेंज करना पड़ जाता है। और दोस्तों उन्हें ये पता है कि उस प्रोडक्ट में ये डिफ़ॉल्ट प्रॉब्लम है, रेगुलरली प्रॉब्लम आती है, फिर भी वो लोगों को ये प्रोडक्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। सो दोस्तों अगर आप लोग भी डेल के इस स्कैम से बचना चाहते हैं तो इन बातों का ध्यान रखिए। दोस्तों dell laptop यानी डेल कंपनी किस तरह लोगों के साथ फ्रॉड कर रही है, चीट कर रही है, सो एक बार मैं आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों ये जो मेरा dell laptop है ना दोस्तों, ये मैंने कुछ महीने पहले लिया था। सो आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोग भी ये डेल का लैपटॉप ले रहे हो तो दोस्तों क्या सावधानी आपको रखनी चाहिए। सबसे पहले कि दोस्तों जब भी आप लैपटॉप ख़रीदें ना तो आप लोगों को इसका रिव्यू ले लेना चाहिए। वो भी रिव्यू कहाँ से लेना चाहिए, आपको अपने फ्रेंड सर्कल से रिव्यू लेना चाहिए या फिर ऑनलाइन लेना चाहिए। सो देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम आ सकता है आपके dell laptop में। दोस्तों सबसे पहले कि दोस्तों अगर आप लोगों को dell laptop में कोई भी परेशानी आ रही है तो मैंने आप लोगों को कस्टमर केयर नंबर देता हूं, अपने डिस्क्रिप्शन में कस्टमर केयर का नंबर देता हूं, आप कस्टमर केयर से कॉल कीजिए। दोस्तों ये जो कस्टमर केयर नंबर है मंडे से लेके सैटरडे दस बजे से लेके शाम को छः बजे तक अवेलेबल होते हैं। और जब भी दोस्तों आप लोग डेल का लैपटॉप के बारे में कस्टमर केयर से बात करें तो लैपटॉप साथ में रखें और इसका एक पीछे सीरियल नंबर होता है वो नंबर ध्यान में रखें। और दोस्तों कोई भी आप लोगों को प्रॉब्लम हो रही है तो इमीडिएटली आप लोग कॉल करें। और दोस्तों उस चीज़ का फ़ोटो लेके रखें जो चीज़ आप लोगों को प्रॉब्लम दे रही है और उसकी जड़ तक जाए, ताकि दोस्तों अगर आप जड़ तक जाएंगे dell laptop के तो आप लोगों को मालूम पड़ेगा कि इनकी इनके हर एक लैपटॉप में क्या प्रॉब्लम आता है। जिस तरह मुझे प्रॉब्लम आया दोस्तों उस तरह आप लोगों को भी प्रॉब्लम आ सकता है। इनके हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, इनके पार्ट्स, बॉडी में हर जगह पे प्रॉब्लम आ सकता है। सो दोस्तों अगर आप लोग नए परचेस करने जा रहे हो, डेल क्या है, कोई भी लैपटॉप खरीदने जा रहे हो तो दोस्तों इन बातों का ध्यान रखिए। अब मुझे क्या प्रॉब्लम आया, सबसे बड़ी बात कि मुझे प्रॉब्लम आया, मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया था कि मेरा जो हम ओपन करते हैं लैपटॉप को, यानी इस तरह जब मैं ओपन करता था लैपटॉप को तो ये पार्ट जो है, ये पीछे का पार्ट टूट गया था, जिसके कारण ये ओपन नहीं हो पा रहा था। सो क्या हो गया था दोस्तों, जब मैं कंप्लेंट किया तो कंप्लेंट करने के बाद दो से तीन दिन में उनका जो मैकेनिक था वो आया और उन्होंने पूरा ये पार्ट, ऊपर का पूरा पार्ट ये चेंज किया। सो मेरा कहने का मतलब है कि जब आप लोगों के कंपनी में आ, ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आप ऐसे प्रोडक्ट क्यों डिलीवर कर रहे हैं कस्टमर को। आप समझ रहे हैं ऊपर के पूरे पार्ट को चेंज करना, पूरा तरीके से करना, मतलब यानी आप लोग कस्टमर को गलत गलत प्रोडक्ट डिलीवर कर रहे हो। क्योंकि दोस्तों ये जो पार्ट है ना, अभी मैंने कुछ महीने पहले लिया था और ये पार्ट उन्होंने मतलब ये जो I three del का I three जो लैपटॉप है उन्होंने बंद ही कर दिया है। जब उनको पता है कि ये प्रोडक्ट हम बंद कर रहे हैं और इसकी ये प्रॉब्लम आने वाली है कस्टमर को, सो वो प्रोडक्ट क्यों देना, है ना। तो इसीलिए मैं आप लोगों से अवेयर रहने के लिए कह रहा हूँ। और हालांकि मैंने कल कॉल भी किया था कस्टमर केयर को, बट वहाँ से कोई हेल्प नहीं हो पाई। अब दोस्तों मैं दोबारा कॉल करूँगा और दोबारा कॉल करने के बाद आप लोगों को अपडेट दूँगा। तो दोस्तों इन छः महीने के अंदर आप लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है, स्क्रीन की प्रॉब्लम आ सकती है, ओपन करते ओपन करने में वो प्रॉब्लम आ सकती है, हार्डवेयर में प्रॉब्लम आ सकती है। सो दोस्तों आप लोग ने भी डेल का लैपटॉप ख़रीदने जा रहे हैं या फिर दोस्तों आप लोग सेकेंड हैंड ख़रीद रहे हैं या फिर एक साल के अंदर किसी का प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, तो दोस्तों संभल के कीजिए, नहीं तो आप लोग भी डेल के इस laptop scam में फंस सकते हैं। कि दोस्तों dell laptop में सबसे बड़ी प्रॉब्लम कौन सी आती है, यानी कीबोर्ड की प्रॉब्लम आती है, बैटरी की प्रॉब्लम आती है, या फिर दोस्तों हम ओपन करते हैं ना इस तरह जो मूवमेंट होती है उसमें कहीं प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। क्योंकि दोस्तों अभी मैंने कुछ महीने पहले लैपटॉप लिया था और उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई थी। सो दोस्तों प्रॉब्लम आप लोगों को हर तरीके से आ सकती है, वो भी एक साल के अंदर। एक साल के अंदर आप लोगों दोस्तों परेशान हो जाओगे और आप लोगों का कोई सुनेगा नहीं। इसलिए दोस्तों dell laptop लेने से पहले आप लोगों को ये चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर दोस्तों आप लोग फर्स्ट टाइम डेल का लैपटॉप ले रहे हो ना, तो दोस्तों संभल के लीजिए, वरना आपका पैसा ही बर्बाद हो जाएगा और आप लोग बनाते बनाते भी खर्चे में आ जाओगे।